ग्वालियर में एक बार फिर बिजली कंपनी की लापरवाही का मामला सामने आया है। शुक्रवार को बिजली कंपनी का आउटसोर्स कर्मचारी मौत के मुंह से बाल बाल बचा है। एक बिजली खंभे पर लाइन का मेंटेनेंस करते समय अचानक कर्मचारी को करंट लग गया। खंभे पर काम चल रहे था कि रिवर्स करंट छोड़ दिया गया। इस बिजली की चपेट में आने के बाद झटके से कर्मचारी राम प्रवेश तारों पर झूल गया, फिर सीढ़ियों से झूलता हुआ नीचे आ गया। घटना उपनगर ग्वालियर के लघेड़ी झोन की है। बड़ी मशक्कत के बाद स्थानीय लोगों ने उसकी जान बचाई। उसे गंभीर रूप से घायल होने के बाद सिविल हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। उसके तारों पर झूलते हुए वीडियो भी सामने आया है।
ये हमारा आउटसोर्स कर्मचारी है
क्या नाम है उसका?
राम प्रवेश कुशवाहा।
कैसे क्या ये घटना हुई है?
कुछ नहीं, वहाँ पर रात की एक एलटी की केबल टूटी हुई थी तो सुबह इनको पूरा स्टाफ को भेजा था तो ये काम कर रहे थे।
हम्म हम्म
तो कहीं से रिटर्न करंट आया तो रिटर्न करंट में उनके एलटी के रिटर्न करंट में उनको झटका लगा होगा।
हम्म
हमें मतलब जो मेरे को जानकारी है, झटका लगा होगा तो वो सीढ़ी से उलट गए।
हम्म
अब झटके से सीढ़ी से उल्टे, उसके बाद सीढ़ी नीचे से नीचे गिरे।
हम्म
तो और वो ना तो हैंड ग्लोव्स पहने थे और ना वो उसका क्या नाम से हेलमेट लगाए थे और ना झूला का उपयोग किया, जबकि सभी को किट दी गई प्रॉपर।
हम्म हम्म हम्म
तो उसके लिए प्रॉपर अपन कई बार उनको तनख्वाह भी काट देते हैं, समय आते रहते हैं, डांटते रहते हैं कि बगैर सुरक्षा उपकरणों के कोई कार्य मत करो। लेकिन उन्होंने लापरवाही की है, इसकी वजह से थोड़ा चोटें लोग हैं और अब बिल्कुल स्वस्थ हैं। कल उनको पीताम्बरा हॉस्पिटल वहीं बगल में एडमिट किया था, तो उस दो घंटे बाद वो स्वस्थ मतलब ठीक हो गए थे, चले गए थे अपने गांव।
हम्म।
यहाँ रुद्रपुर का रहने, यहाँ।